रिसेंटली हमने देखा कि इस प्रकार जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी की सेंट्रल गवर्नमेंट और एलजी मनोज सिन्हा की गवर्नमेंट, इनको अलग अलग कहें या एक कहें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो भी होता है इन दोनों की मर्ज़ी से ही होता है। पहले हमने देखा डिमोलिशन ड्राइव, लोगों के घर तोड़े गए। अब जिस किसी का बचा था, अब उन बचे हुए घरों के लिए आपको प्रॉपर्टी टैक्स देना होगा, जो कि एक अप्रैल से लागू किया जाएगा जम्मू कश्मीर में। हालाँकि इस मसले को रिलेटेड काफ़ी पॉलिटिकल पॉलिटिशियंस ने काफ़ी सारी दलीलें बयां की हैं। एलजी मनोज सिन्हा ने कुछ दलीलें बयां की हैं और उन दलीलों को पीडीपी किस नज़र से देखती है, आज वो जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वरिंदर सिंह सोनू, जो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के स्पोक्स पर्सन हैं। सबसे पहला सवाल सर, जिस प्रकार से कुछ दिनों पहले हमने देखा एलजी मनोज सिन्हा का एक बयान आया था आईफोन को लेकर के, मुझे उम्मीद है आपने वो सुना ज़रूर होगा कि किस प्रकार उन्होंने एक निशाना किया कश्मीरियों पे कि आप आईफोन तो यूज़ कर सकते हो, लेकिन प्रॉपर्टी टैक्स जो हमने बहुत कम रखा है in comparison with rest of the states of India, तो आप वो देने से क्यों कतरा रहे हो?
देखिए, सबसे पहले तो मैं हाँ, जो एलजी मनोज सिन्हा साहब का बयान है आईफोन को लेके, भाई एक चीज़ बड़ी क्लियर है, अगर कोई आदमी जम्मू कश्मीर का आईफोन ख़रीदता है तो उसके लिए वो टैक्स देता है, मेरा ख्याल अठारह परसेंट शायद जीएसटी है उसके ऊपर। तो वो अगर वो फ़ोन ख़रीदता है तो वो टैक्स देता है, तो टैक्स देता है तो सरकार को फ़ायदा होता है, तो मुझे नहीं लगता सरकार को ऐसा बयान देना चाहिए। दूसरी बात उन्होंने वहाँ की कि आप डाटा खरीदते हो मोबाइल का नेट पैक के, भाई उनको ये भी पता होना चाहिए जब को खरीदते हैं तो उसके ऊपर भी हम जीएसटी देते हैं, तो टैक्स तो हम हर चीज़ के ऊपर दे रहे हैं।
मोबाइल डेटा।
और बात आ गई प्रॉपर्टी टैक्स की। प्रॉपर्टी टैक्स लगाने का ये जम्मू कश्मीर के ऊपर सही टाइम नहीं था। हमारा कहने का मतलब ये है, क्यों ये अकेला पीडीपी नहीं कह रही, इन्हीं की पार्टी के जो पहले मेयर थे चंद्रमोहन गुप्ता साहब, उन्होंने हाउस में कहा था, पास करके भेजा था कि हम कोई प्रॉपर्टी टैक्स जम्मू कश्मीर के लोग, जम्मू के लोगों पर नहीं लगाएंगे। आज मुझे बताइए कि ये सरकार का काम है फैसला करना, चुने हुए लोगों का काम है फैसला करना, हमने अपने लोगों पर टैक्स लगाना कि नहीं लगाना। सरकार तो चुनने का मौका नहीं ये दे रहे हैं, अपनी मनमर्जी ये कर रहे हैं। और बाकी बात है जो चुने हुए लोगों का काम है, जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन या म्युनिसिपल कमेटी चुनी हुई है वो फैसला करती, उनको तो फैसला लेने का हक नहीं है। इससे पहले जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने कहा था कि हम टैक्स नहीं लगाएंगे, तो लेकिन जिस तरीके से प्रॉपर्टी टैक्स जम्मू कश्मीर के लोगों पर लगाया जा रहा है, हम उसकी पुरजोर उसका कंडेम करते हैं। उसकी वजह है, वजह यह है कि ये प्रॉपर्टी टैक्स जो है ये एक हिडन एजेंडा है भारतीय जनता पार्टी का। ये जम्मू कश्मीर के लोगों को इकनॉमिकली इतना वीक करना चाहते हैं कि हम सिर्फ दो वक्त खाना खाने को ही अपने फंडामेंटल राइट समझें, इनसे बड़ी कोई चीज़ की कोई मांग ही ना कर पाएँ। और दूसरी बात तो ये है कि ये जम्मू कश्मीर के लोगों को रेस्ट ऑफ कंट्री, आपने बहुत सारी स्टेटें देखी होगी ना जहाँ पे लोग फुटपाथ पे सोते हैं, टेंटों में सोते हैं, बड़े बड़े पालों जो पाइप के होल होते हैं उनमें सोते हैं।
बिल्कुल।
इनको ये गवारा नहीं है कि जम्मू कश्मीर के लोग अपने घरों में रहते हैं। पहले तो बुलडोजर लगा के उनके घर तोड़ना चाहते थे, जब जम्मू कश्मीर के लोग इकट्ठे हुए, उन्होंने प्रोटेस्ट किए, हमारी पार्टी ने भी किया, हमने दिल्ली में जाकर भी प्रोटेस्ट किया। उसके बाद ये है कि ये फैसला हुआ, उन्होंने इस ड्राइव को रोका ज़रूर है तो लेकिन दूसरी तरफ ये आ गए हैं। भाई आप सरकार तो जो चाहती क्या है करना, वो जम्मू कश्मीर के लोगों को बुलडोज करना चाहती है। प्रॉपर्टी टैक्स तो आप लेना चाहते हो और कहते हो कि हम जम्मू कश्मीर के लोगों को आप हिंदुस्तान के बाकी स्टेटों की तरह भी, पहले जम्मू कश्मीर को बाकी स्टेटों की तरह मुकाबले कर तो दीजिए, हमारे रोजगार के साधन तो बनाइए। हमारे पास है क्या? यहाँ इंडस्ट्री पैकेज की बात करते थे, ये कहते थे ना इंडस्ट्री आएगी पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के बाद, यहाँ डेवलपमेंट नौकरियाँ आएंगी, मल्टीनेशनल कंपनी आएंगी, वो कोई आई नहीं।
बिल्कुल, नौकरियाँ आएंगी।
हाँ, जो नौकरी लगे थे उनको भी निकाल रहे हैं। जो लिस्टें सर्विस सिलेक्शन बोर्ड ने निकाली थी वो पिछले तीन साल से स्क्रैप होती जा रही हैं
और फिर से उन्हीं को एग्जाम कंडक्ट करने का मौका दिया जा रहा है,
उन्हीं को दिया जा रहा है। चोर चोर मसेरे भाई हैं, उन्हीं को दोबारा मौका दिया जा रहा है। जिन जिस जो कंपनी टेंटेड थी उसी को काम दोबारा दिया जा रहा है ना। तो ये आज जो जम्मू कश्मीर में जो लूट खसूट का राज है, जहाँ डंडा तंत्र चल रहा है, और उसी कड़ी में एक और फैसला है कि जम्मू कश्मीर के लोग, अब देखिए फैसला करने का तरीका क्या है, देना होगा, इसके बिना कोई चारा नहीं। भाई आप लोगों ने जम्मू कश्मीर के लोगों को बंधुआ मजदूर बनाने की कवायद शुरू की है, तो मैं समझता हूं कि जम्मू कश्मीर के लोग अब इनकी बातों को जरूर समझेंगे। इनका एजेंडा कोई और है, इनको जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ कोई प्यार नहीं है। ये जम्मू कश्मीर, मैं जम्मू की अगर आज मैं बात करना चाहता हूँ, जम्मू के पास मिनरल का काम काज था, रेत बजरी का काम काज था। सबसे पहले 370 तोड़ने के बाद सबसे पहला काम जो किया गया इस सरकार के द्वारा, ये रेत बजरी बाहर के लोगों को दी गई। उसके बाद जम्मू में शराब का कारोबार था, जो जम्मू के लोग करते थे, कश्मीर में तो वो करते नहीं थे। वो छीन के किन लोगों को दिया गया? आप बताइए, जम्मू के कितने लोगों के पास बाहर के कारपेंटर।
बाहर के कॉरपोरेटर।
और मैं आपको कहता हूँ कि दुकान, उनकी जो दुकानें खुली हैं, जो दुकानों में स्टाफ काम कर रहा है ना, वो भी बाहर के लोग हैं। जम्मू के लोग वो दुकान पे नौकर रखने, मुलाजिम रखने के लिए काबिल नहीं समझते हैं। और आज इनकी बात रह गई थी जमीनों और नौकरियों की, अब उन पे ऊपर भी ये आ गए हैं। आप टैक्स तो लगाना चाहते हैं, मुझे बताइए टैक्स लगाना किन पर चाहते हैं जिनका सब कुछ आपने तबाह कर दिया। इसलिए हम ये कहते हैं कि जम्मू कश्मीर के लोगों के पास तो पैसा ही नहीं है, तो पैसा देना कहाँ से है इनको टैक्स। तो ये एक बात और कहते हैं कि भाई ये म्यूनसिपलिटी चलाने के लिए टैक्स की ज़रूरत है। भाई इससे पहले भी तो सरकारें म्यूनसिपल कॉरपोरेशन चलाती थी, जो सत्तर साल फिर आप तो कहते हैं सत्तर साल हुआ ही कुछ नहीं, तो भाई सत्तर साल वालों ने तो टैक्स लगाया कोई नहीं, जम्मू के लोगों के साथ उन्होंने इंसाफ किया। तो आप तो जम्मू के ठेकेदार थे, आप तो जम्मू के लोगों की गर्दन काटना चाहते हैं, तो इसलिए हम इस टैक्स की विरोधता करते हैं।
सर, जिस प्रकार से अगर भारतीय जनता पार्टी के इतिहास पे नज़र दौड़ाई जाए, हम उस वक्त की बात कर रहे हैं जब पीडीपी और भारतीय जनता पार्टी ने कोलिशन करके गवर्नमेंट बनाई थी। ये बात अलग है कि दो बार कोलिशन करना पड़ा था जब मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सैयद इस दुनिया को अलविदा कर गए थे। तो उस वक्त ये पूरी दुनिया को पता था कि भारतीय जनता पार्टी की पॉलिसी है हर स्टेट में छोटी पार्टीज़ के साथ कोलेट करके उस पार्टी को निगल जाना और फिर अपने मंसूबे काम करना। क्या पीडीपी की वो तह नहीं थी जो मतलब वो उन उनको वो समझ नहीं आ पाया उस वक्त जिसका शिकार जम्मू कश्मीर हो रहा है?
देखिए, ऐसे है कि 2014 में जब असेंबली का चुनाव हुआ था तो जम्मू सूबे पूरे ने एक पार्टी को मैंडेट दिया था, भारतीय जनता पार्टी को मैंडेट था, वो कोई झूठ नहीं था, लोगों का फतवा था, क्योंकि लोकतंत्र में आवाज़ खलक नगारे खुदा होता है, जो लोगों ने कहा वो मानना था। कश्मीर में पीडीपी को मैंडेट दिया था। अब सरकार तो हमारी बन जाती थी कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ, तब भी बन जाती थी, लेकिन मुफ्ती साहब ने एक बड़ा दिल दिखाया, उन्होंने कहा कि जम्मू के लोगों की मैंडेट की कदर करनी। ये एक नेता की, एक लीडर की एक पॉलिसी थी। मुफ्ती साहब एक इस सोच के आदमी थे। मैं पहले भी कहता हूँ कि इस सदी में ऐसा आदमी, एक सदी में एक ही ऐसा बंदा पैदा होता है। उन्होंने जम्मू के लोगों की मैंडेट की कदर की तो हमने बीजेपी के साथ सरकार बनाई, लेकिन जो बीजेपी का एजेंडा था, कोर एजेंडा तीन सौ सत्तर पैंतीस, वो हमने ठंडे बस्ते में रखा था ना उसको। वो चार साल तक जब तक हमारे साथ सरकार में रहे, वो तीन सौ सत्तर या पैंतीस पर बोले। भारतीय जनता पार्टी के मिनिस्टर डबल फ्लैग लगाकर घूमते क्या नहीं घूमते थे जम्मू कश्मीर में?
लेकिन यहाँ पर एक और सवाल आता है, जब मुफ्ती मोहम्मद सैयद के गुजर जाने के बाद महबूबा मुफ्ती गई थी बात करने के लिए पीएम पीएम ऑफ इंडिया से, तो वहाँ पर जो बात हुई थी वो कुछ अलग थी। वहाँ पर 370 को लेकर बात नहीं हुई। वहाँ पे बात हुई कि जो जम्मू कश्मीर की इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है, हमारे पास प्लांट्स है, वो हमें हमारे कब्जे में होने चाहिए और कुछ चीज़ें होनी चाहिए। 370 पे उन्होंने स्टैंड नहीं लिया, उसकी वजह से फिर उन्होंने कोलेशन तो किया लेकिन आगे तोड़ दिया।
देखिए ऐसे है, 370 पर हमारा स्टैंड तो था, तो तभी तो कोलिशन में उसको छेड़ नहीं सके। 370 कब टूटा? जब उन्होंने सरकार तोड़ी, उसके बाद 370 टूटा ना। जब तक हम सरकार में रहे हमने 370 की तरफ आंख उठा के देखने नहीं दिया, तोड़ना तो बड़ी दूर की बात थी। आपने कहा कि आपने पीएमओ के साथ बात, हमने बात तब भी की, हम आज भी कहते हैं जी हमारे प्रोजेक्ट हमें वापस मिलने चाहिए। और दूसरी बात है कि 300, आप कहते हैं 370 पर बात नहीं की, अगर बात नहीं की होती तो वो तोड़ देते ना, हम उनके साथ थे। हमने तो पहले दिन ही कहा था कि इसको और मजबूत करना और इसके साथ छेड़छाड़ नहीं करनी, इसमें बात नहीं करनी। चार साल भारतीय जनता पार्टी ने वो मसला सिर्फ अपने मिनिस्टर और डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाने के लिए वो बैग में डाल के रखा कि नहीं रखा, आप लोगों के सामने है। और दूसरी बात, आज ये बड़ी बातें करते हैं भारतीय जनता पार्टी के लोग, मैं इन सब मिनिस्टरों से पूछना चाहता हूं, तब क्यों दो फ्लैग लगाकर घूमते थे? तब इनको अपना एजेंडा याद नहीं था? क्यों? क्योंकि तब इनको मिनिस्टर बनना था, तब इनको डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनना था, तब किसी को नगरोटा में म्यूनिशन डिपो के पास मकान बनाना था, तो किसी को अपनी चौधर चलानी थी। तो ये चीजें जब मैं आज तो बहुत बड़ी बातें करते हैं, मैं इनसे पूछना चाहता हूं, हमने तो तब भी कहा था, हम आज भी कहते हैं कि तिरंगा हमारी शान है, हमारी आन बान है, लेकिन स्टेट फ्लैग हमें इसी तिरंगे ने दिया, हमें वो भी वापस चाहिए। तो भारतीय जनता पार्टी ने चार साल सत्ता सुख के लिए हमारे साथ समझौता किया और अपने मुद्दों को उन्होंने बैग में डाल के बंद कर दिया। तो ये है इनका चेहरा। हमने तो तब भी बात की, हम आज भी कहते हैं कि 370 जो है वो वो कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी है, हमें दी, हमारी सेफ गार्ड है, वो within the constitution of India हमें मिला है। और हमें पूरी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट हमारी बात सुनेगा, जब भी वहाँ केस सुना जाएगा सुप्रीम कोर्ट हमारी बात सुनेगा। जो इलीगल तरीके से हमारे साथ किया गया है हमें इंसाफ सुप्रीम कोर्ट देगा।
अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज या फिर जम्मू खिते के लोगों की अगर बात करें तो वो कहते हैं कि महबूबा मुफ्ती मुस्लिम फेवर्ड पॉलिटिक्स करती हैं।
भाई देखिए, बात ऐसे है, अब बीजेपी से हमने कोई सर्टिफिकेट नहीं लेना। जम्मू की अगर आप बात करते हैं, मुस्लिम फेवर पॉलिटिक्स करते हैं, तो 2002 में 16 एमएलए पीडीपी के जीत के आए थे, हमारी सरकार बनी थी और 16 के 16 मुस्लिम जीते थे।
तो लेकिन एक सीट हमें राज्यसभा की मिली तो वो तो जम्मू के रहने वाले बॉर्डर के एक सरदार जी को बनाया त्रिलोक सिंह बाजवा साहब को, तब भी तो किसी मुस्लिम को बना सकते थे। वेद महाजन साहब को एमएलसी बनाया, मैडम शांति देवी इस दुनिया में नहीं रही, उनको एमएलए नॉमिनेट किया गया, वो भी हिंदू थे, जम्मू से थे। उसके बाद सुरेंद्र चौधरी साहब को एमएलसी बनाया गया नौशहरा से, वो भी हिंदू। युवराज विक्रमादित्य साहब को एमएलसी बनाया गया, भूषण डोगरा साहब को मिनिस्टर ऑफ स्टेट। ये कैसे कह सकते हैं कि वो मुस्लिम, अगर वो मुस्लिम की बात करती तो वो सभी अपने लोगों को बनाते, उन्होंने जम्मू लोगों को एम्पावर किया। मैं पूछना चाहता हूँ भारतीय जनता पार्टी से, जो भारतीय जनता पार्टी है लोगों को सर्टिफिकेट बांट रही है, भी इनको जम्मू में कोई काबिल आदमी नजर नहीं आता जिसको एडवाइजर लगा दें? बताए ना, मतलब हम, हम चलो मैं एक मिनट के लिए उनकी बात मान ली कि वो तो कश्मीर सेंट्रिक करते थे या मुस्लिम सेंट्रिक करते थे, अब तो उनके पास ताकत है, ये क्यों नहीं लगाते हैं एडवाइजर जम्मू से? कोई एक भी कोई लाइक आदमी नहीं, छोड़ दीजिए बीजेपी से, कोई आईएएस आईपीएस अफसर रिटायर नहीं है जम्मू सूबे में, उनको क्यों नहीं लगाते हैं जी एमएलसी, वो एडवाइजर गवर्नर का लगाए ना जम्मू के लोगों को। और पहली बार हुआ था मुफ्ती साहब जब 2002 में चीफ मिनिस्टर बने थे तो जम्मू से बलोरिया साहब को चीफ सेक्रेटरी लगाया गया था, तो ये भी लगा देना किसी जम्मू के बंदे को चीफ सेक्रेटरी, क्यों नहीं लगाना चाहते? इनको जम्मू के लोगों पर विश्वास नहीं है या ये समझते हैं कि जम्मू के लोग इस लायक ही नहीं है? ये मेरा सवाल है भारतीय जनता पार्टी के लोगों से, भाई जो लोगों ने जब फैसला करना चीफ मिनिस्टर बनना, जो बनाएंगे लोग बनाएंगे ना, आप बना सकते थे एलजी, बनाइए एलजी जम्मू से, बनाइए डॉक्टर करण सिंह साहब को बना दीजिए, जो सदर रियासत रहे हैं वो, बनाइए एडवाइजर जम्मू से, बनाए ना, क्यों क्यों नहीं बनाते? मैं कहता हूँ बीजेपी के लोगों को बना दो, बनाओ तो सही, लेकिन ये बीजेपी के हाथी के दांत हैं खाने की ओर और दिखाने की ओर, ये जम्मू के लोगों को इस लायक नहीं समझते, और ये तो जम्मू के लोगों की फोर्थ क्लास की नौकरी के लायक नहीं समझते, उसके लिए भी रेस्ट ऑफ कंट्री से लोग लाके लाना लगाना चाहते हैं, तो जम्मू के लोगों को जो एडवाइजर लगाएंगे, हम तीन साल से कह रहे हैं, महबूबा जी ने कितनी दफा कहा होगा, मैं आज भी कह रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी का बंदा ही को लगा दो एडवाइजर, लेकिन लगाओ जम्मू का बंदा, लगाओ सन ऑफ साइल, वो कभी नहीं लगाएंगे। क्यों? क्योंकि जम्मू कश्मीर के साथ इनको प्यार नहीं है, इनको अपनी वोटों से प्यार है, जो जम्मू के लोगों को ये बाहर बेचते हैं और रेस्ट ऑफ कंट्री से अपनी सरकार बनाने की कोशिश करते हैं।
कहा जाता है कि जिस प्रकार स्टोन पेल्टर्स से प्यार, मिलिटेंट्स की तरफ हमदर्दी, या और भी ऐसे कई इंसिडेंट्स हैं जिनका ब्लेम लगता है महबूबा मुफ्ती के ऊपर।
देखिए, ऐसे है कि 99 में हमारी पार्टी बनी थी, हमारा तब भी स्लोगन था ग्रेनेड से नहीं गोली से बात बनेगी बोली से। 2002 में जब सरकार बनी तो माननीय अटल बिहारी वाजपेयी साहब 2004 में हिंदुस्तान के वज़ीर आला बने। तो वाजपेयी साहब ने खुद पाकिस्तान के साथ बातचीत शुरू की थी। वहाँ ने कश्मीर में जाके आपको याद होगा उन्होंने कहा जी हम दोस्त बदल सकते हैं, दुश्मन बदल सकते हैं, पड़ोसी नहीं बदल सकते।
बिल्कुल।
तो मैं अपने पड़ोसियों के साथ बातचीत करना चाहता हूँ, मैं माहौल ठीक रखना चाहता हूँ। तो उनका किसके साथ प्रेम था? वाजपेयी साहब ने भी यही बात कही थी ना। तो आप कह सकते हो कि वाजपेयी साहब का किसी और के साथ प्रेम था? हमारा प्रेम जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ है। एक बात और है, आज बॉर्डर पर सीज फायर है ना, डीजीएमओ लेवल पे बात चल रही है ना, तो सरकार की मर्जी के बिना चल रही है, इनकी मर्जी से चल रही है ना। तो मैं पूछना चाहता हूँ, इस सरकार का पाकिस्तान से प्रेम है कि जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ प्रेम है? हम तो उसका welcome step का welcome करते हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ, ये जो बातें हैं जो मीडिया पर ए, कुछ लोग जो बनाते हैं या कुछ पार्टियां जो चलाती हैं, हमारा प्यार जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ है। हम ये कहते हैं अगर दो मुल्कों के साथ बातचीत करने से हालात सामान्य होते हैं तो कर लेनी चाहिए ना। हालात सामान्य, भाई सबसे ज़्यादा मिलिटेंसी की मार कौन सह रहा है? जम्मू कश्मीर के लोग, हम लोग सह रहे हैं ना, आम लोग सह रहे हैं।
बिल्कुल, आम, आम लोग, आम लोग।
तो हम तो आम लोगों की तर्जमानी करते हैं, हम तो आम लोगों के भले के लिए चाहते हैं कि ये मसला कश्मीर हल हो जाए, तो मिलिटेंसी से हमें निजात मिले। अब देखिए कितनी लाशें यहाँ गिर चुकी हैं, कितनी माओं के बेटे यहाँ जा चुके हैं, कितनी मेरी बहनों के सुहाग उजड़ चुके हैं। अब तीन दिन पहले आप देखिए संजय पंडिता, संजय शर्मा जी, वो भी किसी माँ का बेटा था ना, तो मिलिटेंसी हमें निकल रही है ना। अभी एक दिन पहले हमारे एक जवान शहीद हुए हैं इस देश के लिए, तो वो भी किसी माँ के बच्चे थे, वो बाहर से आए थे हम लोगों की राखी के लिए। सो हम ये कहना चाहते हैं, हमारा प्यार किसी आतंकवाद के साथ नहीं है, जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ है। हम कहते हैं कि इस मसले का हल कीजिए, हमें मिलिटेंसी से निजात दिलाएं, जो कि भारतीय जनता पार्टी ने वादे किए थे पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को भी मिलिटेंसी खत्म करते, तो करें ना, खत्म करते क्यों नहीं है? हम इनसे सवाल तो पूछते रहेंगे ना। सो आज हम ये कहना चाहते हैं, हमारा प्यार जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ है।
एक आखिरी सवाल है, क्या लगता है आपको कि और कितना वक्त चाहिए भारतीय जनता पार्टी को जम्मू कश्मीर में असेंबली इलेक्शंस के लिए?
इसका जवाब तो भारतीय जनता पार्टी ही दे सकती।
आपके हिसाब से?
मेरे हिसाब से तो भारतीय जनता पार्टी चाहती नहीं है जम्मू कश्मीर में चुनाव हो।
क्योंकि सत्ता तो उन्हीं की है,
उन जो वो चाहते हैं वो कर रहे हैं, जिसका मकान तोड़ना है तोड़ देते हैं, वहाँ कोई कोर्ट नहीं, कोई कचहरी नहीं, जिसको नोटिस देना है दे देते हैं। आप लाइन पे मकान हो गए, जेसीबी जाती है, एक मकान तोड़ के वापस आ जाती है। अब मुझे बताइए एक बात बड़ी क्लियर है, मैं सरकार का तो मुझे पता नहीं क्योंकि ये चुनाव ये कभी नहीं कराएंगे, क्योंकि इनको पता हमारा कुछ नहीं बन सकता। पिछले दिनों बड़ा शोर डला था कि पीला पंजा पीला पंजा ज़मीन वापस लेके रहेंगे, तो बंद कब होगी? जब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का नाम आ गया, जब उनके रहने वाले मकान आ गए, तो फिर वो दौड़े एलजी साहब, कौन गया था एलजी साहब से मिलने के लिए, वो क्या बातें करने गए थे? जब वो दौड़ के गए वहाँ, नहीं नहीं जनाब हमारा मकान बचाओ, तो वो पीला पंजा रुक गया, वो सब कुछ रुक गया। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ भारतीय जनता पार्टी को जरूरत क्या है चुनाव कराने की? यहाँ दो तीन लोग रियासत को चला रहे हैं अपने हिसाब से, आम लोगों की सुनवाई कोई नहीं। हाँ, भारतीय जनता पार्टी के नब्बे परसेंट लोग भी दुखी हैं, जो जम्मू यूनिट है ना, बहुत सारे लोग मिलते हैं, मैं अकेले मिलता, उनकी भी कोई नहीं सुनता, सुनते एक दो लोगों की है।
क्योंकि उनकी भी कोई नहीं सुनता।
वो तो बेचारे आपको याद होगा कि भारतीय जनता पार्टी के फार्मर एमएलसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इल्जाम लगाए थे, वो, वही जम्मू के लोग जानते, भूल थोड़ी गए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
उन्होंने कहा था जी वो मुझे जो डायरेक्टर जियोलॉजी एंड माइनिंग है वो कहता है कि बड़े नेता का पीएम से आता महीना लेने के लिए, तो उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने लिपा थोपी की तो मसला खत्म कर दिया। ये इल्जाम मेरे नहीं है, एक फार्मर एमएलसी ने लगाए हैं, और वो रो के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था कि भाई, भाई अगर एक फार्मर एमएलसी का ये हाल है भारतीय जनता पार्टी का, आपका और मेरा क्या होगा, आपका और मेरा हमें कौन बचाएगा?
बिल्कुल।
सो इसलिए ये नहीं चाहते जम्मू कश्मीर में लोकतंत्र हो, क्योंकि लोकतंत्र में लोगों की जवाबदेही होती है। आज तो यहाँ कोई जवाबदेही कोई, कोई किसी के ऊपर इल्जाम लगाता है या पूछता है तो शाम को उसके पास एजेंसियाँ चली जाती हैं, गवर्नमेंट चली जाती है उसको पकड़ने के लिए, भी तूने ये बात क्यों की। वो मैं इसलिए कह रहा हूँ, आपको याद होगा दो साल पहले एक मास्क मैन निकला था, जिसने कहा था कि मुझे इतनी डेवलपमेंट जम्मू शहर की होगी है, मुझे बंद आंखों से भी नजर नहीं आती, उसको पुलिस ने पकड़ा था। जब नौजवान इकट्ठे हो गए पुलिस स्टेशन का घेराव किया तो उसको छोड़ना पड़ा था। ये तो बात है, इसलिए हम कहते हैं कि democracy mean battle of idea, ख्यालात की जंग है जमहूरियत, तो ये जमहूरियत को मजबूत कभी नहीं होने देना चाहते।
चलिए, बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारे साथ मौजूद थे वीरेंद्र सिंह सोनू, पीडीपी के स्पोक्स पर्सन, जिन्होंने कुछ खास मसलों को लेकर हमारे साथ बातचीत की कि किस प्रकार आम जनता के साथ साथ डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज पीडीपी पर हमेशा तनकीद ही करते हैं। उन सवालों की इन्होंने कुछ जवाब दिए हैं, उन जवाबात को लेकर आपकी क्या राय है आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए आप बने रहे Indian Tribune News 24/7 के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, टेक केयर।